एक और पहले से ही प्रभाग में बहते पानी की नालियाँ नहीं है, वही प्रभाग में ना ही रास्ते बने हैं। यहाँ रहने वाले लोगों के घरों का पानी नालियाँ नहीं होने की वजह से रास्तों पर बहता है। वही यही पानी लोगों के घरों में जाने से विवाद भी बढ़ते जा रहा है। बहते पानी की नालियाँ नहीं होने से सभी के घरों से निकलने वाला गंदा पानी बस्ती में जमा होने से यहाँ पर जीव जंतु पैदा होकर बीमारियों को न्योता दे रहे हैं।
बार बार इस बारे में नगर पंचायत कार्यालय को अवगत कराने पर भी इस ओर ध्यान नहीं देने से यहाँ के लोगों को भारी मुसीबतों का सामना करने की नौबत आई है। वहीं यहाँ पर आने जाने वालों के लिए सीमेंट रास्ते तो नहीं है, पर मुरम मिट्टी का भी रास्ता यहाँ पर नहीं होने से जाने आने की कठिनाई पहले से थी, वह आज भी है। एक और जहाँ शहर में अच्छे पक्के रास्ते तोड़कर वहाँ नया रास्ता बहते पानी की नाली बनाई जा रही है। लाखों रुपए खर्च किए जा रहे हैं, जो जरूरत नहीं होते हुए भी काम किए जा रहे हैं। पर जहाँ सबसे ज्यादा जरूरत इन कामों की है, वहाँ मात्र किसी भी प्रकार का काम नहीं होना यह दर्शाता है कि इस प्रभाग के साथ नगर पंचायत प्रशासन दुजा भाव कर रहा है। एक और लोगों के घरों में पानी घुस रहा है, वहाँ पर नगर पंचायत ध्यान नहीं दे रहा है। न ही बहते पानी की नालियां और रास्ता निर्माण करने में दिलचस्पी नहीं दिखाने से आज यहाँ पर लोगों को भारी परेशानी झेलनी पड़ रही है। इसलिए नगर पंचायतों के मुख्याधिकारी ने यहाँ के लोगों की मुसीबतों को प्राथमिकता से छुड़ाने के लिए यहाँ पर जल्द से जल्द बहती नालियां और रास्ते बनाना जरूरी है। इस तरह की मांग प्रभाग के लोगों द्वारा की जा रही है। INBCN NEWS के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।